नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Raj Suryavanshi. आज कहानी उस टैबलेट dolo 650 की, जिसे कोरोना काल में डॉक्टरों ने हिंदुस्तान के हर घर घर में पहुंचा दिया। कैसे एक देसी ब्रांड ने विदेशी ब्रांड की क्रोसिन को पीछे छोड़ दिया। आखिर क्यों डॉक्टरों ने कोरोना काल के दौरान हर मरीज की प्रिस्क्रिप्शन में dolo 650 ही लिखी? आखिर क्यों कोई भी दवाई आपके घर में हो ना हो, लेकिन dolo 650 आज भी आपके घर में रखी हुई है? आखिर क्यों एक फार्मा कंपनी ने dolo 650 लिखने के लिए भारतीय डॉक्टरों को बांटे 1000 करोड़ रुपए? आखिर क्यों 18 अगस्त 2022 को इस मुद्दे की सुनवाई कर रहे सुप्रीम कोर्ट के दो सीनियर जजों को कहना पड़ा कि ये मुद्दा वाकई में बहुत गंभीर है। बुखार की दवा dolo 650 अब विवादों में है। अगस्त 2022 में सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर हुई। याचिकाकर्ता ने कोर्ट को बताया कि dolo 650 बनाने वाली कंपनी ने डॉक्टरों को 1000 करोड़ रुपए की घूस दी ताकि वो मरीजों को dolo 650 खाने की सलाह दें। dolo 650 एक ऐसी दवा है जो पिछले दो साल से खूब चर्चा में है। बुखार हो, सर दर्द हो, बदन दर्द हो, डॉक्टर सिर्फ एक ही दवाई dolo 650 लिख रहे हैं। Health care firm I Q V I A के अनुसार मार्च 2020 से दिसंबर 2021 तक कोरोना महामारी के 22 महीनों में पाँच सौ सड़सठ करोड़ रुपए की 350 करोड़ dolo 650 tablet की बिक्री हुई है। कोरोना के उन 22 महीनों में डोलो की कितनी बिक्री हुई है, इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि अगर इन सभी गोलियों को एक के ऊपर एक रख दिया जाए तो उसकी ऊंचाई माउंट एवरेस्ट से 6 गुना और बुर्ज खलीफा से तिरसठ गुना ज़्यादा होगी। dolo 650 की कहानी में गहराई से उतरें उससे पहले इससे जुड़े कुछ मज़ेदार मीम्स देख लीजिए ताकि आपको अंदाज़ा लग जाए कि कोविड काल में dolo 650 कितनी बड़ी ब्रांड बन चुकी थी। साथ ही अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। साथ ही मुझे कमेंट करके भी बताएं कि आपको मेरा यह एपिसोड कैसा लगा। आखिर dolo 650 में क्या है जो कोरोना काल में ये इतनी कारगर साबित हुई?
paracetamol एक जेनेरिक सॉल्ट है जिसका इस्तेमाल आमतौर पर दर्द और बुखार में किया जाता है। ये 1960 से मार्केट में अवेलेबल है। चाहे क्रोसिन हो, कालपोल हो या डोलो, फार्मा कंपनियां अलग-अलग ब्रांड के नाम से paracetamol सॉल्ट ही बेचती हैं और dolo 650 में भी यही सॉल्ट है, कुछ नया और अलग नहीं है। लेकिन जिस तरह से डॉक्टरों ने कोरोना काल में मरीजों को डोलो लिखी, उससे ये लगता था जैसे ये कोरोना की ही कोई दवाई है। जिस तरह से बोतल बंद पानी के लिए बिस्लेरी और फोटोकॉपी के लिए जीरोक्स ब्रांड का इस्तेमाल होता है, वैसे ही कोरोना की दवाई का मतलब लोग अब डोलो बोलने लगे हैं। और ये नाम बोलने में भी इतना आसान है कि फटाक से लोगों की जुबान पर चढ़ गया। dolo 650 tablet को बनाने वाली कंपनी बेंगलुरु की माइक्रो लैब्स लिमिटेड है। वहीं कालपोल और क्रोसिन को यूके की मल्टीनेशनल कंपनी जीएसके फार्मास्यूटिकल बनाती है। माइक्रो लैब्स ने अपने पैरासीटामोल ब्रांड डोलो को 650 mg की कैटेगरी में लॉन्च किया था। कंपनी ने जानबूझकर इस बात पर फोकस किया था कि सिर्फ हम ही पैरासीटामोल का 650 mg देते हैं, बाकी कंपनियां सिर्फ 500 mg में है। माइक्रो लैब्स ने अपने ब्रांड प्रमोशन में FUO यानी fever of unknown origin टर्म का इस्तेमाल किया। इससे डॉक्टर्स का प्रिस्क्रिप्शन बढ़ गया। अगर बुखार का कारण पता नहीं है तो डॉक्टर dolo 650 प्रिस्क्राइब करने लगे। 14 july 2022 को CBDT ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डोलो बनाने वाली कंपनी पर आरोप लगाए कि कंपनी ने डोलो की सेल बढ़ाने के लिए डॉक्टरों को करीब 1000 करोड़ रुपए की घूस दी है। CBDT ने ये आंकड़ा 6 जुलाई 2022 को आयकर विभाग द्वारा 9 राज्यों में बेंगलोर में स्थित माइक्रो लैब के 36 ठिकानों पर छापे मारने के बाद मिली जानकारी के आधार पर दी। तलाशी अभियान के दौरान आयकर विभाग को दस्तावेजों और डिजिटल डेटा के रूप में पर्याप्त आपत्तिजनक सबूत मिले। इसी को आधार बनाकर federation of medical and sales representative association of India FMSRAI ने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की। एसोसिएशन के एडवोकेट ने डोलो बनाने वाली कंपनी पर यह आरोप भी लगाया कि सरकार द्वारा 500 mg तक की दवा का पैसा रेगुलेट किया जाता है, लेकिन 500 mg से अधिक वाली दवा का दाम मैन्युफैक्चरर अपने हिसाब से तय करता है। इसीलिए डॉक्टरों को 1000 करोड़ की रिश्वत दी गई थी ताकि वो डोलो की 650 mg वाली दवा लिखें, ताकि कंपनी को ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हो। साथ ही कोर्ट में एडवोकेट ने मांग की कि इस कंपनी के खिलाफ कार्रवाई की जाए और आगे से इस तरह की इरेगुलरिटी ना हो, इसलिए केंद्र सरकार को भी इसके आदेश दिए जाएं। डोलो 500 mg की 15 टैबलेट तेरह रुपये में मार्केट में मिलती है, जबकि dolo 650 mg की 15 टैबलेट उनतीस रुपये में मिलती है। यानी 500 mg की एक टैबलेट मात्र 90 पैसे की है, जबकि 650 mg की एक टैबलेट करीब करीब दो रुपए की है। यानी कंपनी ने चालाकी दिखाते हुए वक्त की नज़ाकत का खूब फ़ायदा उठाया और कोरोना काल में जमकर पैसा लूटा। कोर्ट ने भी इस मामले में चिंता जाहिर की और पीठ की अगुवाई कर रहे जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने यहां तक कहा, आप जो कह रहे हैं वो काफ़ी चिंताजनक है। जब मैं कोरोना से संक्रमित था तो मुझे भी यही दवा लेने को कहा गया था। यह एक गंभीर मामला है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट में दायर इस याचिका में सिर्फ डोलो बनाने वाली कंपनी पर ही निशाना नहीं साधा गया है। इसमें कहा गया है कि तमाम फार्मास्यूटिकल कंपनियां अपनी दवाइयों की बिक्री बढ़ाने के लिए डॉक्टरों को रिश्वत दे रही है। उन्होंने कहा कि इससे आम लोगों पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ रहा है और यह संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत जीने के अधिकार का खुला उल्लंघन है।
संगठन ने मांग की है कि केंद्र सरकार Uniform Code of Pharmaceutical Marketing Practices को कानूनी आधार देते हुए उसे उचित तौर से लागू करे।
ताकि ऐसे मामले की मॉनिटरिंग की जा सके, सिस्टम में पारदर्शिता हो और जिम्मेदार लोगों को जवाबदेह ठहराया जा सके।
आपको मेरा यह एपिसोड कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरे अगले एपिसोड तक के लिए जय हिंद, जय भारत।